नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार का कोरोना अपडेट 19 अगस्त का बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। जो आंकड़े कोरोना संक्रमण के नए पिछले 24 घंटे में मिले हैं, उनकी संख्या है अट्ठाईस इस तरह इस नए कोरोना संक्रमण की संख्या के साथ ही बिहार में कोरोना के कुल मामले पहुंच चुके हैं एक लाख बारह हजार सात सौ उनसठ पर। बिहार में कोरोना लगातार बढ़ते जा रहा है, आंकड़ों में गिरावट उतनी दर्ज नहीं हो पा रही है जितनी की होनी चाहिए। हालांकि जांच की संख्या अब लाख के ऊपर है प्रतिदिन, वहीं मामलों में भी लगातार 3000 के आसपास की बढ़ोतरी बनी हुई है। रोज बिहार में 3000 के आसपास नए कोरोना संक्रमित मरीज मिलते ही जा रहे हैं। एक नजर डाल लीजिए कि पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार के किस किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज मिले हैं उस पर। अररिया चौहत्तर, अरवल चालीस, औरंगाबाद उनचास, बांका सत्ताईस, बेगूसराय एक सौ तीन, भागलपुर सत्तर, भोजपुर अंठावन, बक्सर उनचालीस, दरभंगा पचपन, ईस्ट चंपारण एक सौ इक्यासी, गया अठहत्तर, गोपालगंज छत्तीस, जमुई बाईस, जहानाबाद चौवन, कैमूर तेईस, कटिहार छियासी, खगड़िया बयालीस, किशनगंज चौवन, लखीसराय तिरपन, मधेपुरा तिरपन, मधुबनी एक सौ पंद्रह, मुंगेर छियालीस, मुजफ्फरपुर एक सौ तिहत्तर, नालंदा चौहत्तर, नवादा छब्बीस, पटना चार सौ बाईस, पूर्णिया एक सौ चार, रोहतास एक सौ अठारह, सहरसा एक सौ आठ, समस्तीपुर छत्तीस, सारण अंठानवे, शेखपुरा सैंतीस, शिवहर दस, सीतामढ़ी एक सौ तेरह, सिवान साठ, सुपौल छियालीस, वैशाली सैंतीस, वेस्ट चंपारण उनसठ। इस तरह पूरे बिहार से पिछले 24 घंटे में अट्ठाईस सौ चौरासी नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। कल जहां 10 जिलों से 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले थे, वहीं आज 9 जिलों से 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। पटना में आज भी आंकड़ा 400 के ऊपर का ही रहा। अगर बात करें सबसे ज्यादा संक्रमित बिहार के 5 जिलों की, तो उसमें सबसे पहला नंबर आता है पटना का ही। पटना में अब तक 17,716 कोरोना संक्रमित मरीज मिल चुके हैं। बिहार में यह इकलौता जिला है जहां पर 10,000, 15,000 से ज्यादा कोरोना संक्रमण मिले हैं। इसके अलावा दूसरे नंबर पर है मुजफ्फरपुर, जहां पर कोरोना संक्रमण की कुल संख्या चार हजार छह सौ छियानवे है। वहीं पर भागलपुर तीसरे नंबर पर है, जहां पर कोरोना संक्रमण की कुल संख्या चार हजार चार सौ चौरासी है। बेगूसराय इस सूची में चौथे नंबर पर है, यहां पर कोरोना की संख्या चार हजार चार सौ सात है। वहीं पांचवें नंबर पर नालंदा है, जहां पर कोरोना की कुल संख्या चार हजार बाईस है। तो ये बिहार के वो पांच जिले हैं जहां कोरोना संक्रमण की संख्या सबसे ज्यादा है। अगर बात करें सबसे कम संक्रमण वाले जिले की, तो शिवहर वो जिला है जहां पर संक्रमण की संख्या कम है। हालांकि यह भी देखने वाली बात है कि वहां पर लोगों की संख्या भी जो है वो जनता की जो संख्या वो भी वहाँ पर कम है। यह भी एक वहाँ पर कारण है संक्रमण के कम होने का। अगर बात करें कोरोना जांच की तो बिहार में लगातार अब लाख से प्रति ज़्यादा प्रतिदिन जांच हो रहे हैं। हालांकि जांच को लेकर भी सवाल लगातार उठते जा रहे हैं। विपक्ष के साथ ही एनडीए में शामिल लोजपा ने भी जांच को लेकर लगातार कई सवाल उठाए हैं और नीतीश कुमार पर लगातार हमलावर रही है। उसका कहना है कि बिहार में रैपिड एंटीजन को ही बढ़ाया जा रहा है, जो कि किसी भी रूप में सही नहीं है। बिहार में आरटीपीसीआर जांच को लेकर काफी ज्यादा बवाल मचा हुआ है। वहीं तेजस्वी यादव ने भी कहा है कि बिहार में आरटीपीसीआर जांच ना के बराबर हो रहा है और इसकी संख्या भी नहीं बताई जा रही है। लोजपा के सुप्रीमो चिराग पासवान ने भी प्रधानमंत्री मोदी का सहारा लेकर इस, इस पर नीतीश कुमार पर हमला साधा था और कहा था कि बिहार में आरटीपीसीआर जांच को बढ़ाया जाए। यहां पर केवल और केवल रैपिड एंटीजन को बढ़ाया जा रहा है, जो कि किसी भी रूप में सही नहीं है, क्योंकि जो डॉक्टर हैं इस संबंध में, जो एक्सपर्ट्स हैं कोरोना के, उन्होंने भी इस बात की जानकारी दी थी कि आरटीपीसीआर जांच को बढ़ाया जाना काफी ज्यादा जरूरी है। अगर बात करें बिहार में कोरोना से जान गंवाने वालों की तो उनकी संख्या बिहार में साढ़े पाँच सौ को पार कर चुकी है। अगर बात करें बिहार में कोरोना मरीजों के एक्टिव संख्या की तो बिहार में यह आंकड़ा लगभग तीस हजार के आसपास है। रिकवरी रेट में भी बढ़ोतरी पिछले कुछ दिनों से लगातार जारी है। वहीं पर राष्ट्रीय दर से जरूर नीचे है यह रिकवरी दर, लेकिन फिर भी कहा जा सकता है कि रिकवरी दर में बिहार अब धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। जो पिछले काफी दिनों से पीछे ही बढ़ते जा रहा था, अब वो धीरे-धीरे आगे बढ़ने की ओर कदम बढ़ा चुका है। तो ये थी आज की कोरोना अपडेट की पूरी जानकारी। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।